इस वक्त हम मौझूद हैं भागलपूर के तातारपूर चौक पर यहां भी जनता केरफ्यू का सिधा असर देखा जा रहा है इस चौक से आप तस्वीर देख सकते हैं कि सारी दुकाने जो तातारपूर मार्केट की है सभी दुकाने बंद हैं हम अपने काम्रामेंस से चाहेंगे कि आपको सभी दुकाने यहां से दिखाएं कि तातारपूर चौक में जो करीम 500 से अधिक दुकाने हैं पूरे तातारपूर इलाके में वो सभी दुकाने बंद हैं, हाला कि आवेशक सेवाएं बाधित नहीं की गई हैं, बंद नहीं हैं, ATM खुले हुए हैं, आप देख सकते हैं कि ATM जो बैंक है, HDFC बैंक का और ICI बैंक का ATM खुला हुआ है, मेडिकल स्टोर भी खुले हुए हैं, आ जनता केरफ्यू का भागलपूर के तातारपूर चौंक पर असर देखा जा रहा है, सभी दुकानों में सेटर लटके हैं, ताले लगे हुए हैं, और आप तस्वीर देख सकते हैं कि सिरी तस्वीर देख सकते हैं कि जहां तक भी आपको नज़ा जाएगी, बहां तक पर मौझूद है, काफी भीढ़ वाला इलाका माना जाता है, अमूमा नहां पर जो है, तो काफी संख्या में भीढ रहती है, और आप देख सकते हैं कि यह जाता है, मुलानाचकी और यह घली जाती है, और इस घली के भी सारी दुकाने याने की जो मुख सड़क है, उसको च जंता कैर्फ्यू का आहवान किया गया उसका असर भागलपूर में साफ देखा जा सकता है और जहां से है रास्ता सीड़े स्टेशन चौंक की और जाता है और आप जो तस्वीर देख रहे हैं जहां तक आपकी निगाहें जाएंगी बहां तक लोगों की आवा जाही बिल्कु समुदाय का इलाका माना जाता है और यहां से सुक्रबार को जो मस्जिद है तातारपूर मस्जिद आप देख रहे हैं इस मस्जिद से भी सुक्रबार को जो परधान मंतरी नरेंदर मोदी के दुआरा जो जनता कैर्फ्यू का आहवान किया था मस्जिद के इमाम खानकाओं के सज्जादा नसी ने जनता कैर्फ्यू का समर्थन किया और लोगों से अपील की कि जो सरकार जो फैसला ली है जनता कैर्फ्यू का आप उसका समर्थन करें और यह एक महामारी का रूप ले चुका है इस महामारी से बचने में सरकार का सयोग करें और कहीं न कहीं धार्मिक ग स्वीर देखे कि किस तरीके से सारे दुकान में सेटर लगा हुआ है और लोग अपने अपनी दुकान को बंद करके होटल को बंद करके पतुष्ठान को बंद करके खुद परधान मंतरी का जो जनता केर्फ्यू का आहवान है उसका समर्थन कर रहे हैं